शकुंतला सरला के बचे खुचे बाल पकड़कर खींच रही है। सरला को बहुत दर्द हो रहा है। आह, छोड़ो मुझे, दर्द हो रहा है, छोड़ो मुझे। आह, डायन तुझे छोड़ दूं, डायन कहीं की। ऐसे खींचते हुए शकुंतला सरला के कुछ बाल नोच लेती है और उसके पेट पर लात मारती है। राधेपुर नाम के एक गांव में पंकज नाम का एक व्यापारी रहता था। पंकज की पत्नी सरला बहुत ही अच्छी दिल वाली औरत थी। वो सिर्फ पंकज का ही नहीं, पूरे गांव का ख्याल रखती थी। गांव में कभी किसको किस चीज की जरूरत है, कौन बीमार है, कौन भूखा है, ये सब कुछ सरला को पता था और वो इन सब की मदद करती थी। मगर पंकज इस बात से खुश नहीं था।
क्या सरला, मैं दिन भर मेहनत करके कमाता हूं और तुम सब कुछ गांव वालों में लुटा देती हो।
गांव में रहते हैं और गांव वालों का सुख दुख में साथ नहीं देंगे, <laughs> ऐसा कभी होता है क्या? गांव के लोग सरला से बहुत प्यार करते हैं, मगर पंकज को सरला से बिल्कुल भी प्यार नहीं है। फिर भी शादी के बाद सब कुछ ठीक ही था, मगर उसके बाद से सरला के बाल झड़ने लगे। सरला गंजी होती गई, ऊपर से सरला काली से और काली होती गई। इसीलिए आजकल पंकज उससे ठीक से बात भी नहीं करता है, हमेशा चिड़चिड़ा सा रहता है।
ए सरला, मेरा कुर्ता कहाँ है?
पता नहीं जी, यहीं पर तो रखा था।
एक काम तुमसे ठीक से नहीं होता, ध्यान कहाँ रहता है तुम्हारा? किसी काम की नहीं हो तुम।
पंकज गुस्से में चला जाता है। सरला दुखी हो जाती है और मुंह छोटा करके गांव के कुएं में पानी लेने जाती है। गांव की औरतें भी कुएं से पानी लेने आई हुई हैं। सरला को देखकर उनमें से एक औरत कहती है, अरे ये देखो सरला आ गई। क्या बात है सरला, मुंह क्यों फूला हुआ है? पति से झगड़ा हुआ है क्या? हाँ, बस थोड़ा सा। अरे दिल छोटा मत करो सरला, पति के साथ ऐसा होता रहता है। मेरा तो हर रोज झगड़ा होता है। तेरा पति तो तुझे छोड़कर हर एक औरत से प्यार करता है। <laughs> सभी हंस उठते हैं। सरला कहती है, नहीं नहीं, मेरा पति ऐसा नहीं है, जितना भी झगड़ा हो मुझसे बहुत प्यार करते हैं। सरला ने ये बात बड़े गुरूर के साथ कही थी, मगर उसे क्या पता था उसका गुरूर कुछ ही दिनों में टूटने वाला है। कुछ ही दिनों में सरला गर्भवती हो जाती है। सरला बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है क्योंकि उसका सपना पूरा होने वाला है। मगर उसके कुछ ही दिनों बाद सरला गर्भवती अवस्था में जब घर का काम कर रही होती है, तब उसका पति पंकज एक गोरी औरत यानी कि शकुंतला के साथ घर के अंदर प्रवेश करता है। उन दोनों के गले में फूलों की माला है। सरला तो चौंक जाती है, ये क्या, क्या है ये?
क्यों, तुझे दिखाई नहीं दे रहा है क्या? मैंने शादी की है, इसका नाम शकुंतला है।
हम एक दूसरे से प्यार करते हैं। हाँ जी, आपने तो बताया था कि आपकी पत्नी बदसूरत है, मगर इतनी बदसूरत है ये तो मैंने नहीं सोचा था।
अब क्या करे शकुंतला, सभी तुम्हारे जैसे खूबसूरत थोड़ी होते हैं। ऊपर से इस सरला के तो बाल भी झड़ गए हैं।
आप चिंता मत कीजिए, जितने भी बचे कुचे बाल हैं वो मैं साफ कर दूंगी। <laughs> पहले तो दूसरी शादी और ऊपर से इतना अपमान, सरला सह नहीं पाती है। उसकी आंखों से आंसुओं की धारा निकलती है। आप दोनों ऐसे क्यों बात कर रहे हैं? क्या मैं इस घर की कोई नहीं हूँ? आप बताइए ना, अब मैं कहाँ जाऊं इस हालत में?
जहां मर्जी वहां जा, मुझे क्या, मेरे पास तो शकुंतला है।
नहीं नहीं, इसके चले जाने से घर का काम कौन करेगा? मैं नहीं कर सकती, मैं तो इसी से सब कुछ करवाऊंगी।
अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। सरला, एक काम कर, आज हमारी शादी का पहला दिन है ना, कुछ अच्छा से बना कर ला, जा जल्दी जा।
सरला रसोई में चली जाती है और अच्छा अच्छा खाना बना देती है। वो दोनों पेट भरकर खाते हैं। उसके बाद शकुंतला कहती है, और खाना बचा है क्या? हाँ, मेरे हिस्से का बचा है। एक काम कर, उसे कुत्तों को खिला दे। मतलब मैं क्या खाऊंगी फिर? एक दिन कुछ नहीं खाएगी तो क्या मर जाएगी? वैसे भी ज्यादा खाने से ज्यादा चर्बी हो जाती है, फिर घर के काम में मन नहीं लगता।
हाँ शकुंतला, ये तुमने बड़ी अच्छी बात की है। सरला, शकुंतला जो बोल रही है ना, वो चुपचाप सुन ले, यही इस घर की मालकिन है।
सरला अपना खाना कुत्तों को खिला देती है और खुद खाली पेट सो जाती है, मगर उसे नींद नहीं आती। वो बस रोती रहती है। हे भगवान, आखिर मुझे किस गलती की सजा दे रहे हैं आप? मेरे पेट में एक बच्चा पल रहा है, अगर मैं यहाँ से चली भी जाती हूँ तो उसका क्या होगा? <laughs> रोते रोते सुबह हो जाती है और सरला उठकर घर के काम में लग जाती है। तभी शकुंतला आकर कहती है, ए सरला, वो सब रख के थोड़ा इधर आ, मेरे पैर दबा दे। सरला चुपचाप शकुंतला के पैर दबा देती है। पैर दबाने में एक घंटा बीत जाता है। तभी पंकज कहता है,
ए सरला, चल नाश्ता ला।
मगर नाश्ता तो अभी तक नहीं बना जी।
अभी तक नहीं बना? तू इतनी देर से क्या कर रही थी?
सो रही थी महारानी। नहीं नहीं, आप ही ने तो बोला पैर दबाने के लिए। अच्छा, तो अब तू मेरे ऊपर सारा इल्जाम डाल रही है, बेशरम औरत कहीं की। ये बोलकर शकुंतला सरला को जोर से एक धक्का मारती है और सरला बिस्तर से नीचे गिर जाती है और उसके सिर में चोट लग जाती है और खून निकलने लग जाता है। उसके पेट में भी चोट लग जाती है। आह, पेट में लग गया, आह, मेरे बच्चे को लग गया। आह, देखो देखो कैसे नाटक कर रही है, इसको तो मार मार के हड्डी तोड़ देनी चाहिए। ए चल उठ, पीने का पानी नहीं है, गांव के कुएं से लेकर आ। सरला कुएं में पानी लेने जाती है। गांव की औरतें भी वहां पर आई हुई थी। सरला को देखकर उनमें से एक कहती है, क्या रे सरला, उस दिन तो बड़ा बोल रही थी कि तेरा पति वैसा नहीं है, तुझसे बहुत प्यार करता है, अब क्या हुआ, सारी हवा निकल गई। <laughs> और सर पर ये चोट तो प्यार की निशानी है। <laughs> सभी हंसने लगते हैं। सरला चुपचाप पानी लेकर वहां से चली जाती है। शकुंतला इसी तरह सरला के ऊपर अत्याचार करती रहती है और पंकज हर बात में शकुंतला का साथ देता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। पंकज कुछ दिनों के लिए काम के सिलसिले में बाहर चला जाता है। एक दोपहर को शकुंतला सरला को बुलाती है और सिर पर तेल मालिश कर देने के लिए कहती है। सरला तेल मालिश करने लगती है, मगर कुछ ही देर बाद शकुंतला को सर पर थोड़ा लग जाता है। शकुंतला बहुत गुस्सा हो जाती है और कहती है, अरे करमजली बदसूरत औरत कहीं की, तू क्या चाहती है कि मैं भी तेरी तरह गंजी बन जाऊं? नहीं, मैंने जानबूझकर नहीं किया। चुप कर घटिया औरत कहीं की, बदसूरत डायन कहीं की, ये ले। ये बोलकर शकुंतला सरला के बचे खुचे बाल पकड़कर खींच रही है। सरला को बहुत दर्द हो रहा है। आह, छोड़ो मुझे, दर्द हो रहा है, छोड़ो मुझे। डायन, तुझे छोड़ दूं, डायन कहीं की। ऐसा खींचते हुए शकुंतला सरला के कुछ बाल नोच लेती है और उसके पेट पर लात मारती है और उसे घर से निकाल देती है। दूर हो जा इस घर से, दूर हो जा। ये बोलकर वो दरवाजा बंद कर देती है। सरला वहां से चली जाती है। चलते चलते वो एक जंगल में पहुंच जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। हे भगवान, अब मैं क्या करूं? मेरा क्या होगा? मेरे बच्चे का क्या होगा? <laughs> सरला रो रही होती है कि इतने में वहां एक बूढ़ी औरत आ जाती है और कहती है, क्या हुआ बेटी, रो क्यों रही है? क्या बताऊं माँ जी। सरला बूढ़ी औरत को सब कुछ बताती है। मगर इस जंगल में आप क्या कर रही हैं? मेरा भी जीवन दुख और दर्द से भरा हुआ है। मैं इस जंगल में ही रहती हूँ और कहीं मेरे रहने की कोई जगह नहीं है बेटी। मुझे बहुत भूख लगी है, कुछ खाना है तेरे पास? सरला के आंचल में दो बिस्किट बंधे हुए हैं। सरला वो निकालती है। सरला के पास और कुछ भी नहीं है, ये दो बिस्किट ही है खाने के लिए। मगर फिर भी सरला वो बिस्किट उस बूढ़ी औरत को दे देती है। तभी वो बूढ़ी औरत जंगल की देवी में बदल जाती है और कहती है, सरला, मैं इस जंगल की देवी हूँ। बूढ़ी औरत के रूप में तेरी परीक्षा ले रही थी। तेरे पास दो बिस्किट के अलावा और कुछ नहीं था, तब भी तूने वो मुझे दे दिया। मैं तुझसे प्रसन्न हूँ। ये देख, पास में ही जो तालाब है उसमें डुबकी लगा, तेरी सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। ये बोलकर जंगल की देवी अदृश्य हो जाती है। सरला तालाब में उतरती है और डुबकी लगाती है और उसके बाद जो होता है वो सरला ने सपने में भी नहीं सोचा था। उसके सिर पर घने बाल आ जाते हैं, वो गोरी और खूबसूरत हो जाती है। तालाब के पानी में वो अपनी परछाई देखती है और अचंभित हो जाती है। अरे ये क्या, मैं इतनी खूबसूरत कैसे हो गई? मैं तो अपने आप को ही पहचान नहीं पा रही हूँ।
सरला तालाब से उठकर घर की ओर चल देती है। वो घर पहुंचती है। शकुंतला दरवाजा खोलती है। कौन हो तुम? यहाँ क्या चाहिए? अरे शकुंतला, मैं सरला हूँ। सरला? मगर तुम इतनी खूबसूरत कैसे बन गई? सरला का मन सीधा साधा है। वो शकुंतला को सब कुछ बता देती है, कैसे जंगल की देवी बूढ़ी औरत के रूप में आई और कैसे तालाब के पानी में डुबकी लगाकर उसका चेहरा पूरी तरह से बदल गया। ये सब सुनकर शकुंतला के मन में और भी सुंदर होने का ख्वाब जग उठता है। वो भी आंचल में दो बिस्किट लेकर जंगल में चली जाती है और रोने लगती है। जंगल की देवी बूढ़ी औरत के रूप में आती है और खाना मांगती है। शकुंतला बिस्किट देती है और तभी जंगल की देवी अपने असली रूप में आकर शकुंतला को तालाब में डुबकी लगाने को कहती है। शकुंतला तालाब में उतरकर डुबकी लगाती है और वो जब उठती है तब वो पहले से भी सुंदर बन चुकी होती है। अरे मैं तो सच में और भी सुंदर बन गई। अरे वाह, मैं ऐसे डुबकी लगाती रहूंगी तो मैं और भी कितनी सुंदर हो जाऊंगी। मैं तो दुनिया की सबसे सुंदर बन जाऊंगी। ये बोलकर शकुंतला और एक बार डुबकी लगाती है, मगर इस बार उल्टा हो जाता है। वो दुनिया की सबसे बदसूरत औरत बन जाती है। उसके सारे बाल झड़ जाते हैं, दांत गिर जाते हैं, रंग भी काला हो जाता है। अरे अरे ये क्या हो गया, ये क्यों हुआ? तभी वहां जंगल की देवी प्रकट होती हैं। ये तेरे लालच की वजह से हुआ है। तेरा मन साफ नहीं है। इस पानी में दो बार डुबकी लगाने से मन की सुंदरता बाहर आती है। तेरा मन काला है, बदसूरत है, इसीलिए तू भी बदसूरत बन गई है। अब ये कभी ठीक नहीं हो सकता। ये बोलकर जंगल की देवी गायब हो जाती है। नहीं, अब मैं क्या करूंगी? किसी को मुंह कैसे दिखाऊंगी? नहीं नहीं, मैं और कभी नहीं लौटूंगी, कभी नहीं। शकुंतला उठकर कहीं और चली जाती है। उधर पंकज घर लौटकर सब कुछ सुनता है। उसे उसकी गलती का एहसास होता है और वो सरला से माफी मांगता है।
सरला, मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई।
लेकिन सरला को पता है कि जो एक बार फिसल सकता है वो बार बार फिसल सकता है। सरला उसे माफ नहीं करती है। नहीं नहीं, मेरे बुरे वक्त में आपने मेरा साथ छोड़ दिया। मैं आपको और कभी अपना नहीं सकूंगी। गांव वाले मुझसे प्यार करते हैं। सभी ने मिलकर मेरे लिए घर बना दिया है और काम भी ढूंढ लिया है। मैं पंकज को अपनी गलती का पूरा एहसास होता है। सरला नए घर में चली जाती है। गांव वाले पंकज को गांव से निकाल देते हैं। कुछ महीने बाद सरला को एक बेटा होता है और वो अपने बेटे के साथ गांव वालों की मदद से खुशी खुशी जीवन बिता देती है। रमेश रास्ते से ऑफिस की तरफ जा ही रहा था। अचानक से उसका फोन बजने लगा।
रमेश ने फोन उठाया तो एक पड़ोसी से पता चला कि उसकी पत्नी सरला की तबीयत बहुत खराब है। वो सर चकराकर जमीन पर गिर गई है। फोन रखने के बाद रमेश ने बोला,
सुबह सुबह क्या मुसीबत है। आज ऑफिस में जरूरी मीटिंग है। सरला को भी आज ही बीमार होना था। ये औरत मुझे चैन से जीने नहीं देगी।
रमेश घर की तरफ चल पड़ा। रमेश की पत्नी सरला काफी गरीब और साधारण घर की लड़की है, इसीलिए रमेश उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। मगर सरला रमेश से बहुत प्यार करती है। घर का सारा काम और रमेश की देखभाल भी वो खुद ही करती है। पर आज काम करते करते पता नहीं क्या हो गया, सरला अपना सर पकड़कर जमीन पर गिर गई। एक पड़ोसी ने ये देखा और तुरंत रमेश को फोन लगाया। रमेश घर पहुंचा और सरला को अस्पताल लेकर गया।
मुबारक हो, आप माँ बनने वाली हैं।
माँ, भगवान का लाख लाख शुक्र है। सुनिए जी, डॉक्टर साहब क्या कह रहे हैं?
हाँ हाँ सुना मैंने। ये क्या मुसीबत आ गया मेरे सर पे। मैं तो इससे छुटकारा पाना चाहता हूँ, मगर ये तो उल्टा ही हो रहा है। नहीं नहीं, आप रुकिए, मैं नर्स को भेज देता हूँ और साथ में दवाई भी।
डॉक्टर साहब चले गए। कुछ देर बाद हाथ में दवाई लेकर नर्स आई और उसे देखते ही रमेश चौंक गया।
अरे खुशी,
रमेश तुम? आप दोनों एक दूसरे को जानते हैं क्या?
तुमसे मतलब? चुपचाप सोई रहो।
ये कौन है रमेश?
कोई नहीं, बाहर चलो, सब कुछ बताता हूँ।
वो दोनों बाहर चले गए और एक दूसरे से बात करने लगे। असल में खुशी और रमेश एक साथ कॉलेज में पढ़ते थे। वो एक दूसरे से प्यार करते थे, मगर कॉलेज खत्म होते ही एक दूसरे से अलग हो गए। इतने दिनों बाद एक दूसरे से मिलकर दोनों में प्यार फिर से ताजा हो गया। रमेश ने खुशी को सब कुछ बताया। ऐसा कोई करता है क्या, किसी भी ऐरे गहरे गए गुजरे से शादी कर ली?
वो तो आप समझ में आ रहा है, और ऊपर से एक तीसरा भी आने वाला है।
देखो रमेश, मैं आज भी तुमसे प्यार करती हूँ। मैं तुम्हारी जिंदगी में वापस आना चाहती हूँ।
मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ खुशी, मगर इस चुड़ैल का क्या करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
सुनो, मेरे पास एक प्लान है। खुशी बहुत ही शातिर किस्म की लड़की है। उसने रमेश के कान में एक प्लान बोला। प्लान सुनकर रमेश ने कहा,
वाह खुशी वाह, तुम्हारे दिमाग का तो कोई मुकाबला नहीं। तुम्हारी यही बात मुझे सबसे पसंद है। तुम उस सरला जैसे बेवकूफ नहीं हो। <laughs>
अस्पताल से दवाई लेकर सरला और रमेश घर की तरफ चल पड़े। वो दोनों पैदल चलने लगे। क्या हुआ जी, बस में नहीं चढ़ेंगे?
नहीं, आज या पैदल घर जाएंगे। क्यों, तुमको कोई तकलीफ है?
नहीं नहीं, मुझे भला कोई तकलीफ क्यों होगी। आप जहाँ जैसे बोलेंगे मैं वहीं वैसे ही चली जाऊंगी आपके पीछे पीछे।
मगर आज नहीं जा पाओगी सरला, आज तो मैं किसी और के साथ घर लौटूंगा। <laughs>
सरला आज बहुत खुश है। वो माँ जो बनने वाली है। हमेशा से यही तो चाहती थी सरला, एक घर, एक अच्छा पति और एक बच्चा। उसका सपना सच होने वाला है। सरला अपने ही मन में यही सब सोच रही है और रमेश के साथ फुटपाथ में पैदल चल रही है। इतने में पीछे से एक बस आती है और रमेश सरला को बस के सामने धकेल देता है। सरला बस के सामने गिर जाती है और वो बस सरला को कुचलते हुए चली जाती है। कुछ ही सेकंड के अंदर वहां भीड़ जमा हो जाती है।
अरे बाप रे, इतना भयानक एक्सीडेंट, बचने का तो कोई चांस ही नहीं है।
रमेश दूर से सब कुछ देख रहा है। इधर सरला तड़प रही है। सब लोग मिलकर उसे अस्पताल लेकर गए। ये वही अस्पताल है जहाँ खुशी काम करती है। तभी के लिए तो सरला को अस्पताल में भर्ती कर लिया गया, मगर रात को खुशी ने सबकी नजरें चुराकर सरला को अस्पताल के पीछे रास्ते में निकाल दिया रही थी। उसने सरला को रास्ते में पड़ा हुआ देखा और वो पास आई। हाय राम, ये क्या? ये इस तरह इतनी रात को रास्ते में क्यों पड़ी हुई है? बेटी, तेरा नाम क्या है? बेटी? लगता है कोई भयानक दुर्घटना से गुजर चुकी है और अस्पताल वालों ने इसको भर्ती नहीं किया। हाय राम, कोई बात नहीं बेटी, तू चिंता मत कर, मैं तुझे सर्वशक्तिमान माँ दुर्गा के पास लेकर जाऊंगी। सिर्फ दुर्गा माँ ही तुझे ठीक कर सकती है। बूढ़ी किसी तरह सरला को दुर्गा माँ के मंदिर में लाई और फूट फूट कर रोने लगी। हे माँ, तू ही सबसे शक्तिशाली है, तू चाहे तो इस बेगुनाह को ठीक कर सकती है। आज तेरी परीक्षा है माँ, आज तेरी परीक्षा है। <laughs> बूढ़ी को रोते हुए देखकर दुर्गा माँ बूढ़ी के सामने प्रकट हुई। रो मत, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी। इसका नाम सरला है, मैं सब जानती हूँ। इसके पेट में एक बच्चा पल रहा है, इसको जीने का पूरा अधिकार है। मैं अभी इसे ठीक कर देती हूँ। दुर्गा माँ की आंखों से एक चमत्कारी रोशनी निकली और सरला एकदम ठीक हो गई। दोनों ने दुर्गा माँ को प्रणाम किया और दुर्गा माँ चली गई। फिर सरला ने बूढ़ी को अपनी सारी कहानी बताई। सब सुनकर बूढ़ी सरला को एक बेटी की तरह अपने घर ले गई। उधर सरला से छुटकारा पाकर रमेश बहुत खुश था। खुशी भी रमेश के पास चली आई और वो दोनों एक साथ रहने लगे। लेकिन कुछ दिन बाद रमेश को खुशी का खर्चा सताने लगा। खुशी ने अपनी नौकरी छोड़ दी और रमेश के पैसों पर ऐश करने लगी। धीरे धीरे रमेश का सारा पैसा खत्म होने लगा। खुशी बिल्कुल भी रमेश का ख्याल नहीं रखती है। रमेश को अब घर का सारा काम करना पड़ता है, घर साफ करना, खाना बनाना। इसीलिए रमेश ऑफिस में भी लेट पहुंचने लगा, जिसकी वजह से उसकी नौकरी भी चली गई।
खुशी, तुम्हारी वजह से मेरी नौकरी चली गई। तुम घर का कोई काम क्यों नहीं करती हो?
मैं घर का काम? मैं कोई नौकरानी हूँ क्या जो घर का काम करूँ? काम करने के लिए एक नौकरानी रख लूँ। अब जल्दी से पैसे दो, मुझे पार्लर जाना है।
मेरे पास और पैसे नहीं है, मैं तुमको और पैसे नहीं दे सकता। अरे तुम्हारे खर्चे बहुत ज्यादा है।
वो तो तुमको मेरे साथ रहने से पहले सोचना चाहिए था। अब क्या फायदा, अब तो मुझे पैसा चाहिए ही चाहिए।
तुम निकल जाओ इस घर से।
ए रमेश, ज्यादा चिल्ला मत, समझा? मैं खुद नहीं आई थी इस घर में, तू ही लेकर आया था। अगर ज्यादा कुछ बोला ना तो ऐसा सबक सिखाऊंगी कि तू याद रखेगा। मैं यहाँ से चुपचाप चली जाऊंगी। बस ये सारी जायदाद मेरे नाम कर दे।
क्या बोला तूने? मैं ये कभी नहीं करूंगा।
तो फिर मैं पुलिस के पास जाके बोल दूंगी कि तूने मेरे साथ उल्टा सीधा काम किया है। चुपचाप ये सब कुछ मेरे नाम कर दे। पुलिस का नाम सुनते ही रमेश डर गया और सारी जायदाद खुशी के नाम कर दी। अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा। <laughs> इसी दिन का तो मुझे इंतजार था। अब तू मेरे घर से निकल जा। चल चल चल। <laughs> रमेश अपने ही घर से निकल आया और रास्तों में घूमता रहा। उधर सरला की एक बेटी हुई और बूढ़ी माँ की तबीयत खराब होने के कारण उनका देहांत हो गया। उसके बाद सरला दिन भर सिलाई का काम करती रही और अपनी बेटी को पढ़ाती गई। 25 साल यूं ही बीत गए। सरला की बेटी तापसी सरकारी अफसर बन गई। सरला और तापसी अभी बड़े से महल में रहते हैं और गाड़ियों में घूमते हैं। एक दिन तापसी अपनी गाड़ी में बैठकर ऑफिस जा रही थी। गाड़ी एक सिग्नल पर रुकी। इतने में एक बूढ़ा भिखारी गाड़ी के पास आया और कुछ खाने के लिए मांगने लगा। दाढ़ी होने की वजह से उसका मुंह ठीक से दिख नहीं रहा था। तापसी को उस भिखारी पर दया आई और वो उसको गाड़ी में बिठाकर घर ले आई। ये किसको लेकर आई है तापसी? इनको खाना दो माँ, ये कई दिनों से भूखे हैं। अचानक से वो भिखारी सरला का पांव पकड़कर रोने लगा और बार बार सरला को नाम से पुकारने लगा। आवाज सुनते ही सरला समझ गई कि ये कौन है। ये और कोई नहीं, रमेश यानी सरला का पति तापसी के पिता है। आप कितने दिनों बाद आपको देख रही हूँ, आपका ये हाल कैसे हुआ? रमेश ने सब कुछ बताया और सरला से माफी मांगी।
<laughs> मुझे माफ कर दो सरला, मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ। मुझसे गलती हो गया था, मुझे माफ कर दो।
कोई बात नहीं जी, गलती तो सबसे होती है। आपको अपनी गलतियों का एहसास है, यही बहुत है। आइए, आपको भूख लगी होगी। सरला ने रमेश को खाना खिलाया। रमेश नहाकर साफ सुथरा हुआ। वो अपनी बेटी तापसी को पकड़कर भी बहुत रोया। तापसी अपने पिता से मिलकर बहुत खुश हुई। फिर तापसी ने खुशी के ऊपर ब्लैकमेल का केस कर दिया और खुशी को जेल हो गई। रमेश और सरला फिर से एक साथ हो गए और उनको सब कुछ मिल गया। वो शांति से बाकी जीवन बिताने लगे।
तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।